आप फोर बेडरूम हाउस प्लान डिजाइन टू बीस के फ्लाट डिजाइन ओके तो बिल्दिंग का जो फ्लाट डिजाइन स्टार्ट करने से पहले हम यहां पर देखिए इसका जो डोर यहां पर हम डोर क्रेट करेंगे ठीक है यहां पर और देखिए इधर भी डोर हम यहाँ पर door D1, D1 door, door इधार आपका बैल्कोनी का door, double door, ओके यहाँ पर बैलकोनी door, double door यहाँ पर main door, double door यहाँ पर gate यहाँ यहाँ पर जो है दोर यहाँ पर दोर यहाँ पर फ्लाट वन ओके यहाँ पर फ्लाट वन यहाँ पर फ्लाट टू और इधर जो है देखिए इधर भी दोर इधर दोर ओके इधर दोर, तो बेट के साथ दोर, यहाँ पार दोर, एटास टोइलेट दी वन, कमून टोइलेट दी वन, स्टेयर, आप, ओके, इधर से जाने के बाद, इधर, इधर तक जाएगा, ओके, इधर, ऐसे अपका प्लानिंग है, इसका टोटल, देखे, यहाँ पर जो है, इसका इधर, 30 फीट, ओके, और इधर, 54 फीट, 6 इंच, 54 फीट, 6 इंच, इधर, 54 फीट, 6 इंच, नेक्स्ट, इसमें हम दोर विन, विन, गरेट करेंगे, ठीके, इसका जो वाल, इहाँ पर हम पहले वाल जहाँ पर है, इहाँ पर हम वाल को मार्क करेंगे, इसका जो विन्डो पाट, इंटर्नल पाटिशन, आउटर पाटिशन वाल, इसे हम इधर, देखिए, फाइव इंच का वाल, इधर हम इसे, मार्क करेंगे, इसे, तो इसमें फाइव इंच वाल हमने क्यों रखा है, क्योंकि आपका जो इंटर्नल पाट, जो बिल्लिंग के घर के अंदर, यहाँ पर आपको अच्छे से, आपको कुछ जागा मिल जाएगा, घर बनाने में भी आपको अच्छा होगा, इसलिए हमने रखा है, अगर आ इहाँ पर देखे, इंटर्नल पाटिशन वाल, इधर इंटर्नल पाटिशन वाल, यह भी इंटर्नल पाटिशन वाल, इसको हमने कर दिया है, उसके बाद देखे, इहाँ पर हमने इंटर्नल पाटिशन वाल के बाद, आउटर वाल, इसमें कुछ वींडो का भी पोडिशन हम नहीं है, तो आप इसको मौडिफाइाइ करके, सट्विंडो इसका जो इंटरनल पातिशन वाल, हो भी पाक्टिनज'RE कर सकते हैं आपके पास अगर उप्षन नहीं है, तो इस डॉर में फौबाएट करेंगे इसका भी उंडो, हम फॉंड़ में फौबाइट करेंगे आपको सब्सक्राइब कर सकते हैं तो फॉंट में इसका भी विंडो आप प्रवाइट कर दीजिए यहाँ पर आपका आएगा ऐसे इसे कंप्रीट करने के बाद हम इसका जो डीटेलिंग है आपके साथ श्यार करेंगे इसके बाद देखें इहाँ पर हम डीटेलिंग करेंगे आपके साथ तो डीटेलिंग करेंगे इसके टोटल स्कॉर्फीट ना आपको 1500 स्कॉर्फीट के अंदर पिल्डिंग प्लान का डिटेर्स मिल जाएगा तो कितना स्कार्फिट 1500 स्कार्फिट ठीक है तो यहाँ पर हम थोड़ा सा हाइलेट करेंगे इसका तो डिटेलिंग क्या है देखिए यहाँ पर जो है पहले पोर्च एरिया 8 फिट 8 इंच वाइड यहाँ पर लॉबी जहाँ से भर के अंदर बाहर जा सकते है यहाँ पर टोटल लेंद 13 फिट 8 फिट 8 फिट ओके स्टेर एरिया यहाँ पर दोर देखिए फ्लाट वान फ्लाट टू तो स्टेर अरिया में हम इसका भी डिटेरिंग पहले करेंगे 3 फिट 6 इंच वाइड 8 फिट टोटल वाइड 3 फिट 3 फिट ऐसे रहेगा ठीके लॉबी का हो गया उसके बाद इधार आएंगे फ्लाट में यहाँ पर 4 गवाँ टोर टका करेंगा दूमें रीके का ऑयं पर को ने आशर हाएगा, measurement 12, 11, 12 feet, 11 feet, okay, 9 feet 4 inch, 11 feet, 12 feet, 9 inch, and 8 feet, 7 inch, यहाँ पर 8 feet और इधर 7 feet, तो बादर लाटरिन यहाँ पर 5 feet, 5 feet, 4 feet 6 inch, and 7 feet 10 inch, okay, ऐसे करके एक पर्ट हो गया, सेकंड पर्ट में, देखिए यहाँ पर जो पर्ट, यहाँ पर हम करेंगे, अने पर्ट सक्श द्रोब मेड्रोम बाल्कोनीं, बाल्कोनी, तरूइंग संवी तर्इन मीच राट म। बात ब्स लाटूश यहाँ छाट ट्वालेट अटाच ऐसे रहेगा इसका भी ट्वेल्फ 11 फीट रहेगा 12 फीट 11 फीट 12 फीट ओके यहाँ पाँ ट्वालेट 4 फीट 6 फीट 5 फीट 7 फीट 10 इंच ओके नेक्स्ट इधर जो है देखिये 12 फीट 9 इंच यहाँ पार 8 फीट 7 इंच 9 फीट 4 इंच 11 फीट 7 फीट और 8 फीट ऐसे करके हमने प्लानिंग किया है ठीक है और इस प्लानिंग में हम जो टोटल इसका जो कालम पोजिशन आएगा तो कालम हम यहाँ पर दिखाएंगे कैसे दिखाएंगे देखिए तो हम एक मार्क यहाँ पर करेंगे ऐसे पहले ऐसे हम मार्क करेंगे यहाँ पर देखिए अधर हम दिखाएंगे इसके बाद इधर इधर हम पोजिशन आएगे तो स्ट्यार जहाँ पाड़ है एधर हमें कौलम काषिट करेंगे से इधर जाएगा कौलम का पोजुशन हमें दो कॉलम तो इधर देना ही चाहिए तो उसके बाद इधर इधर और इधर ऐसे घर के हम कॉलम पर बैट करते हैं ठीके 10 इच भाई 12 इच का कॉलम तो इधर प्लान और डिजाइन अच्छे लेगे लाइक और शेल करते हैं